Hello everyone and welcome back to another video of the LeetCode Daily Challenge. आज हम डिस्कस करेंगे यार find all groups of farmland. Company tax की बात करें तो सिट्रिक्स में ही पूछा गया, not a very common question, कोई बात नहीं, चलो डिस्कस करते हैं कि you are given zero index m cross n binary matrix. Binary means खाली जीरो एंड वन होंगे, जहां पे आपका जीरो रिप्रेजेंट कर रहा है फॉरेस्टेड लैंड को एंड वन रिप्रेजेंट कर रहा है Farmland को, ठीक है। To keep the land organized, they are designated rectangular areas of hectares that consist entirely of farmland. Okay, these rectangular areas are called groups. मतलब जितने भी ones हैं उनको collect करके group बना दिया गया है। No two groups are adjacent, meaning farmland in one group is not four directionally adjacent to another farmland in a different group. इस लाइन को भी मैं समझाऊंगा। Land can be represented by a coordinate system, जहां पे top left होगा 0, 0, bottom right होगा last row and last column. Okay, find the coordinates of the top left and bottom right corner of each group of farmland. A group of farmland with a top left corner R1C1 and a bottom right corner R2C2 is represented by four length array R1C1 R2C2. Return a 2D array containing four length arrays described above for each group of farmland in land. If there are no groups of farmland, return an empty array. You may return answer in any order. So question कह रहा है आपको इनपुट में एक मैट्रिक्स दिया होगा, ठीक है, जिसमें खाली जीरोस एंड वंस होंगे। जीरो आपका फॉरेस्ट लैंड, वन आपका Farmland. अब आपसे कहा गया है कि भाई ये जो वंस है ना, ये मिला करके ग्रुप बना रहे हैं, मतलब कि जितने भी वन है इन्हें हमने ग्रुप में कलेक्ट कर लिया। अब आप सोचो कि भैया एक वन यहाँ भी है, एक वन यहाँ भी है, ठीक है, कुछ वंस यहाँ भी हैं, तो ये दोनों तो कनेक्ट होने चाहिए थे आपस में, ये क्यों नहीं कनेक्टेड है? तो इन्होंने कहा है कि कनेक्ट तभी होंगे जब आप अप, राइट, डाउन या लेफ्ट में होगे। तो ये तो डायगोनल कनेक्शन है ना, डायगोनल तो अलाउड ही नहीं है, और इसके बीच में तो गैप ही आ गया, खैर ओके। तो इस तरीके से मुझे पता चल गया कि मेरे पास कितने Farmland है यहाँ पे, ग्रुप मतलब चार ग्रुप हैं Farmlands के, ठीक है। अब हमारा टास्क क्या है कि जितने भी ग्रुप्स हैं सबकी top left and bottom right coordinates return करके दो। एंड एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमेशा रेक्टेंगल होने वाले हैं। अब आप बोलोगे यार ये तो स्क्वायर है, ये तो स्क्वायर है, भाई every square is a rectangle, normal mathematics. तो इसके एग्जाम्पल से समझते तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे टॉप लेफ्ट क्या है, वन कॉमा वन, ठीक है, वन कॉमा वन हमारा टॉप लेफ्ट है। And what is the bottom right, bottom right ये वाला है, यानी कि second row and third column, second row and third column. तो अब आपको आंसर कैसे रिटर्न करना है, ऑब्वियसली यहाँ पे एक बड़ा टू डी एरे बनेगा, इसके अंदर जो सब एरेज है ना ये अब जी वन का होगा, ठीक है। For example this is group one, तो इसके आपको चार कोऑर्डिनेट्स रिटर्न करने हैं, X one, Y one, X two, Y two, ठीक है। जहाँ पे एक्स वन वाई वन क्या है, top left, X two Y two क्या है, बॉटम राइट, ठीक है। कहाँ गया बॉटम राइट, कहीं तो बनाया था, नहीं बनाया था, ये रहा बॉटम राइट, ओके। तो जी वन के केस में जीरो कॉमा जीरो आपका टॉप लेफ्ट और जीरो कॉमा जीरो ही आपका बॉटम राइट, भाई एक ही नोट है ना। देन जी टू का केस, इसकी बात करें तो यहाँ पे क्या आंसर होना चाहिए, जीरो थ्रो फोर्थ कॉलम, ठीक है, zero throw fourth column, and then यही आपका बॉटम राइट भी हो गया, zero throw fourth column, basically ये वाली सेल। देन इस वाली सेल की बात करें, इस तीसरे रेक्टेंगल में जी थ्री में, this is G two, अगर हम जी थ्री की बात करें सो यहाँ पे ये सेल हो जाएगा वन कॉमा वन, ठीक है, वन कॉमा वन, एंड ये वाला क्या हो जाएगा टू कॉमा थ्री, तो two comma three. And finally अगर हम जी फोर की बात करें यहाँ पे, ठीक है, जी फोर जो मेरा आखिरी ग्रुप है वो क्या हो जाएगा, तो ये स्टार्टिंग है fourth row second column, fourth row second column and fourth row fourth column, fourth row fourth column. तो ये हमारा फाइनल आंसर है। This is what we have to return. चलो अब यार अगर आपने ये वाली वीडियो देखी है, ये वाला क्वेश्चन सॉल्व किया है नंबर ऑफ आइलैंड्स, तो ये बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। आप देखो हमने कल डिस्कस किया था, this is called connected components. एक कंपोनेंट ये हो गया, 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 ठीक है। तो हमें यहाँ क्या करना होगा, जैसा कि हमने कल किया था, चाहे डीएफएस या फिर बीएफएस लगाओ। कल का क्वेश्चन था कि भाई आपको काउंट करना है कि कितने कंपोनेंट्स हैं। आज आपको बताना है कि जो भी एक कंपोनेंट है इसकी आपको दो कोऑर्डिनेट्स रिटर्न करनी है, ठीक है, top left and bottom right. अब करना कैसे, बहुत सिंपल। हम क्या करेंगे, सेम जो हमने कल किया था, हम एक एक करके हर सेल को आइट्रेट करेंगे और जैसे ही हमें एक वन मिलेगा हम वहाँ पे चाहे डीएफएस चाहे बीएफएस कॉल लगाएंगे। मैं आपको पहले डीएफएस से बताता हूँ। डीएफएस में एक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, उसको डिस्कस करने के बाद we'll jump on to BFS. तो जैसे मैंने यहाँ पे डीएफएस कॉल लगाई, मैं इसे विजिटेड मार्क करूंगा। अब कोई भी ऊपर नहीं है, मतलब ऊपर आउट ऑफ बाउंड है, इधर आपका जीरो है, इधर आपका जीरो है, इधर आउट ऑफ बाउंड है, तो आप कहीं मूव नहीं कर पाओगे, डीएफएस यहीं पे एंड हो जाएगा। तो we will mark this as visited. और हम स्टार्ट कहाँ से कर रहे थे, आप देखो मैं आइट्रेट कैसे कर रहा हूँ। मैं पहले फर्स्ट रो के सारे कॉलम को देख रहा हूँ, फिर मैं सेकंड रो के सारे कॉलम को देख रहा हूँ, फिर थर्ड रो के सारे कॉलम। तो जो मैं पहली सेल देख रहा हूँ किसी भी ग्रुप की, वो क्या होने वाली है, वो हमेशा टॉप लेफ्ट होने वाली है। तो मैं कह सकता हूँ कि जो भी एंट्री पॉइंट है मेरे डीएफएस का, एंट्री सेल है, वो मेरी टॉप लेफ्ट है। Now how to find bottom right, अभी इस क्वेश्चन में तो बहुत आसान है, we can say zero comma zero, ठीक है। मैं अभी बताऊंगा ये निकल कैसे रहा है, इस वाले में देखेंगे। देन सिमिलरली अब आप यहाँ पे आइट्रेट करोगे, यहाँ पे जीरो मिला स्किप इट, जीरो मिला स्किप इट, जीरो मिला स्किप इट, जैसे आपको वन मिला यहाँ से फिर से अनदर डीएफएस कॉल। तो आपकी स्टार्टिंग कोऑर्डिनेट क्या है, zero through fourth column, zero through fourth column से आपने डीएफएस स्टार्ट करी एंड आप क्या करोगे, इसे विजिटेड मार्क करोगे। अब again you can not go anywhere, चारों डायरेक्शन में आप नहीं जा सकते, दो आउट ऑफ बाउंड है, दो जीरो है, तो हमारी एंडिंग कोऑर्डिनेट भी यही हो जाएगी, ठीक है। सो कोई बात नहीं, अगली सेल पे चलते हैं। अगली सेल पे जीरो है, यहाँ से स्किप कर जाएंगे। अब इस वाली सेल पे आते हैं, यहाँ से वन मिला तो ये नई एंट्री पॉइंट है, एंट्री पॉइंट है तो इसके कोऑर्डिनेट्स नोट कर लो, वन कॉमा वन, ठीक है। स्टार्टिंग मुझे मिल गई वन कॉमा वन से। Now what will be the ending here. अब आप देखो जब आप डीएफएस कॉल लाओगे, मैं सारी कॉल नहीं लगा रहा, मैंने इसे विजिटेड मार्क किया, आगे गया इसे विजिट किया, आगे गया इसे विजिट किया, देन नीचे आया इसे विजिट किया, देन पीछे आया इसे विजिट किया, देन पीछे आया इसे विजिट किया। मैं ऑब्वियसली सारे डायरेक्शन नहीं लिख रहा, बट आपका डीएफएस कॉल यहीं पे इनक्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो आपने देखा आपने डीएफएस कॉल यहाँ पे एंड करी, तो मैं ये नहीं कह सकता कि मैंने डीएफएस कॉल जहाँ पे एंड करी वो मेरा बॉटम राइट है, मैं तो बीच में ही उसे अचीव कर लिया था। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक स्पेशल प्रॉपर्टी ढूंढेंगे।
आप देखो जो आपकी बॉटम राइट सेल है, ठीक है, वो क्या है, वो इन सारी सेल्स में से, इन सबकी अगर आप कोऑर्डिनेट्स लिखो तो उसकी रो की वैल्यू सबसे बड़ी है और उसकी कॉलम की वैल्यू सबसे बड़ी है। यानी कि आप किसी भी ग्रुप ऑफ लैंड में जब आप ट्रैवर्स कर रहे हो तो जो भी maximum row and maximum column आपको दिखे that is your bottom right cell. तो I can say मुझे मैक्सिमम, अब यहाँ पे आप आइट्रेट करोगे तो आपको पहले मिलेगा वन कॉमा वन, दूसरी सेल आपको क्या मिलेगी वन कॉमा टू, ठीक है, अगली क्या मिलेगी वन कॉमा थ्री, फिर क्या मिल जाएगी, फिर आपको मिल जाएगी टू कॉमा थ्री, फिर मिल जाएगा टू कॉमा टू, फिर मिल जाएगा टू कॉमा वन। अब ऑब्वियसली ये आपका ऑर्डर मेरा ऑर्डर सेम नहीं आएगा बिकॉज हम डिपेंड करेगा ना हम कौन सी कॉल पहले लगा रहे हैं। That is the exact point कि हमारी डीएफएस जो है कभी भी अश्योर्ड नहीं कर सकते हम कि यहीं पे रुकनी चाहिए, ठीक है। तो now what is the maximum row value here, row मतलब ये पहला वाला, ठीक है, this is row and this is column. तो one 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 two two two, तो मैं कह सकता हूँ मैक्सिमम रो हो गई टू एंड मैक्सिमम कॉलम क्या है, तो आप देखो three is the maximum column, तो मैं लिख सकता हूँ टू कॉमा थ्री, ठीक है। ये हमने तीसरी सेल निकाल ली। अब सिमिलरली आप आगे जाओगे तो आप इसे विजिटेड मार्क कर चुके हो तो ट्रैवर्स नहीं करोगे, ये विजिटेड है, ये जीरो है, ये जीरो, ये visited, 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 zero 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 one. जैसे ही आपको वन मिला यहाँ पे, again you will start your DFS. तो स्टार्टिंग पॉइंट लिख लेते हैं पहले four comma two, four comma two and then ending point. तो ये टू, ये टू, ये टू, आपने सबको मार्क किया, बाहर आ गए। What is the maximum row you have seen, four. What is the maximum column you have seen, that is also four. So four comma four, ठीक है। तो ये हमारी डीएफएस से आंसर आ जाएगा। अब ऑब्वियसली आप आगे जाओगे विजिटेड, विजिटेड, मैट्रिक्स खत्म, तो we can say this is our final answer. अब आपको ऑब्वियसली लिस्ट ऑफ लिस्ट में रिटर्न करना है तो आप इसे एक बड़े एरे में डालोगे। चलो अब सेम चीज़ को अगर मुझे ब्रेथ फर्स्ट सर्च से करना होता तो स्टार्टिंग वाला तो सेम है, मैं कहाँ से स्टार्ट करूँगा बीएफएस, अगेन सेम तरीके से हमेशा टॉप लेफ्ट से स्टार्ट कर रहा हूँ, बट जो बीएफएस है वो जहाँ पे एंड होगी ना वो ही आपका आंसर होगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है, कैसे समझते हैं इस चीज़ को, बीएफएस कैसे काम करता है। आप लेट्स से आप चार डायरेक्शन में मूव कर गए, ठीक है, इस सेल से शुरू किया, आप चार पे आ गए, ये आपकी नई चार सेल्स हैं, ठीक है। और let's give them our order one two three four, जैसे क्यू में ऑर्डर होता है। अब लेट्स से कि ये वाली अगली आप देखोगे तो अगेन ये चार कॉल लगाएगी, ठीक है, देन अगेन ये चार कॉल लगाएगी, देन अगेन ये चार कॉल लगाएगी, देन अगेन ये चार कॉल लगेगी, चार मतलब तीन ही लगा रहे हैं, पीछे तो विजिटेड है। तो now we can see here एक चीज़ आप देखो कि आप पहले वन यूनिट ट्रैवल कर रहे हो, फिर आप टू यूनिट्स ट्रैवल कर रहे हो, करेक्ट, यही तो करते हैं हम बीएफएस में यूनिट बाय यूनिट। तो हमारे केस में हमें पता है जो ये वाली सेल है वो क्या है, maximum row and maximum column वाली है। तो ऑब्वियसली जो भी फारदेस्ट नोड होगी जिसमें आपको वन मिल रहा है वो आपका बीएफएस सबसे लास्ट में ट्रैवर्स करेगा and that will be your answer. अब क्या ऐसी मल्टीपल नोड्स होने वाली हैं? बिल्कुल भी नहीं यार, हम विजिटेड इसीलिए तो यूज़ कर रहे हैं। जैसे मान लो फोर के इधर वन ही था तो वन तो विजिट हो गया, तो हम इसे दोबारा विजिट नहीं करेंगे, ठीक है। तो this is the important aspect. तो बी एफ एस अगर आप लगा रहे हो तो आपको मैक्स वाला लॉजिक नहीं सोचना पड़ेगा, जहां भी B F S call end हो रही है वही आपका आंसर हो गया, आंसर मीन्स बॉटम राइट हो गया। चलो ग्रेट। uh, मैं आपको D F S B F S से आज नहीं बता रहा, although time and space complexity बिल्कुल सेम होगी जो मैं अगली अप्रोच बताऊंगा उससे भी, बट कुछ नया सीखते हैं ना, हर वीडियो में कुछ कुछ नया सीखते हैं। और B F S D F S आप खुद से कर लेना, मैंने लास्ट की दो वीडियोस में बताया है, और कोड करके मेरे साथ शेयर ज़रूर करना, ठीक है, कॉमेंट सेक्शन में शेयर करो, आई वांट टू सी कि आप लोग खुद से कोड लिख पा रहे हो या नहीं लिख पा रहे हो, ठीक है। नाउ क्वेश्चन हियर इज कि क्या मुझे डी एफ एस या बी एफ एस कॉल लगानी चाहिए? And answer to it is no, ज़रूरत नहीं है, आप बिना लगाए भी कर सकते हो, although time and space complexity same है, बट अगर इंटरव्यूअर आपसे पूछे कि क्या B F S D F S के बिना ये सॉल्व नहीं हो सकता था, तो आप कहोगे सॉल्व हो सकता है। कैसे? आपको क्वेश्चन में एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बोला गया है कि जो groups हैं हमेशा रेक्टेंगुलर होने वाले हैं। रेक्टेंगुलर से इनका मतलब है यूनिफॉर्म शेप में होने वाले, ठीक है। रेक्टेंगल बोलते, स्क्वायर बोलते, अगर ये यूनिफॉर्म शेप में, मतलब ये ऐसा आड़ा टेढ़ा नहीं है कि एक वन मैंने यहाँ भी लगा दिया, क्योंकि इस चीज़ को आप मेजर नहीं कर पाओगे। बट जब आपको इन्होंने रेक्टेंगल बोल दिया सीधे सीधे, ठीक है, तो you can start from here, आप यहाँ से जाओगे और आप आइट्रेट करके पता करोगे कि ये वाली सेल कितनी है, मतलब कि जीरो पहली बार कहाँ मिल रहा है, उसके एक पहले तक मेरी टोटल लेंथ है। भाई मुझे पता है मेरा रेक्टेंगल यहाँ से शुरू हो रहा है और मैंने पता कर लिया पहली बार जीरो जहाँ आ रहा है वहाँ पे खत्म हो रहा है, तो ये लेंथ और ये लेंथ ऑब्वियसली सेम होगी, यही तो रेक्टेंगल की डेफिनेशन है। अब सिमिलरली जब मैं यहाँ पे हूँ तो मैं यहाँ से नीचे जाऊँगा तो मुझे जो पहली बार जीरो मिलेगा उसके पहले तक ये वाले रेक्टेंगुलर की ब्रेथ है, तो ये ब्रेथ और ये ब्रेथ भी सेम होगी, तभी तो रेक्टेंगल है। तो मैं कह सकता हूँ कि मैं ईजिली दो लूप लगा करके इसकी टोटल एरिया कवर कर सकता हूँ और मैं इन्हीं को विजिटेड मार्क कर दूंगा, और बट नेचुरली ये जो लास्ट वाला है इसे मैं अपने आंसर में ऐड कर लूंगा एज अ बॉटम राइट, ठीक है। इसे ड्राई रन करते हैं, अच्छे समझ में आएगा। Okay so let's start iterating. मैं रोज को आई से आइट्रेट करूंगा एंड कॉलम्स को जे से, ठीक है। तो फर्स्ट रो की बात करते हैं, मेरी पहली कॉलम जो मैंने आइट्रेट करी वो है वन। तो जैसे ही यार आपको वन मिले तो तुम्हें पता है कि यहाँ पे एक ग्रुप हो सकता है, ग्रुप ऑफ farm लैंड्स, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक सी नाम का वेरिएबल रख दूंगा इमीडिएटली और यहाँ पे आर नाम का वेरिएबल रख दूंगा। अब सी को मैं उतना एक्सपैंड करूंगा जब तक मुझे पहली बार जीरो ना मिल जाए, ये मुझे बताएगा कितनी लेंथ है। एंड सिमिलरली मैं आर को उतना नीचे तक लेके जाऊंगा जब तक मुझे पहले कॉलम में जीरो ना मिल जाए, मतलब उतनी मेरे पास क्या है, बेसिकली उतनी मेरे पास ब्रेथ है। Okay so let's start checking. पहली वैल्यू मिली वन, तो इसे अपडेट करके विजिट कर दो, ठीक है। नाउ अपने सी को एक आगे बढ़ाते हैं। जैसे हमने सी को आगे बढ़ाया मुझे वैल्यू मिली जीरो, यानी कि यहाँ पे रुक जाना है, जितनी आपकी मैक्सिमम लेंथ थी वो आपने देख ली। नाउ रो चेंज करते हैं, ठीक है।
चलो अब देखते हैं इसकी ब्रेथ कितनी हो सकती है। तो मैं आर को नीचे लेके आता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे पहली वैल्यू मुझे जीरो मिल गई, तो भाई जैसे जीरो मिल जाए वहीं पे रुक जाना, ठीक है। तो अब आप देखो आपका सी और आर कहाँ पे खड़ा हुआ है, ठीक है। सी आपका खड़ा है फर्स्ट कॉलम पे, आर आपका खड़ा है फर्स्ट रो पे, यानी कि अगर हम इंटरसेक्शन पॉइंट निकालें तो आप इस सेल पे करेंटली खड़े हो, राइट। तो मुझे क्या करना होगा, मेरा आंसर कहाँ लाई करेगा, ऑब्वियसली एक पीछे जाना पड़ेगा मुझे, यानी C minus one and R minus one, ठीक है। तो ये वाली सेल मेरा एक्चुअल आंसर है। एक्चुअल आंसर मीन्स ये क्या है, ये बॉटम लेफ्ट है। एंड टॉप लेफ्ट कहाँ से शुरू होगा, जहाँ से हम स्टार्ट करेंगे आइट्रेशन। तो वी कैन से हमारी जो टॉप लेफ्ट कॉलम थी वो थी जीरो कॉमा जीरो एंड जो हमारी लास्ट कॉलम है तो करंट आर एंड सी की वैल्यू क्या है, वन एंड वन, और होनी क्या चाहिए, one minus one and one minus one. ये अभी आप टेंशन मत लो, जब हम इस बड़े वाले को सॉल्व करेंगे ना तब तुम्हें समझ में आएगा, क्योंकि तुम्हारी एंडिंग कहाँ पे होगी, यहाँ पे होगी। ऑब्वियसली यार हम देखो क्या कर रहे हैं, हम ढूंढते हुए पहली बार जीरो पे कॉलम को रोक रहे हैं, पहली बार जीरो पे आर को रोक रहे हैं, तो यहाँ पे रुका हुआ है ना, तो इसे एक पीछे ले जाना पड़ेगा, ठीक है। We need to go one row back and one column back, इसलिए हम माइनस वन कर रहे हैं। अभी ये आइटरेट करेंगे इस वाले को तो अच्छे से समझ में आएगा। तो एनीवे वन माइनस वन आपका जीरो हो जाएगा एंड कॉलम भी आपका वन माइनस वन जीरो हो जाएगा। तो ये हमारा फर्स्ट आंसर हो गया, this is for G one, ठीक है, ये ग्रुप वन के लिए हो गया। आगे चलते हैं, ओके, जे को अब एक आगे बढ़ाते हैं, इस सेल की बात करते हैं। यहाँ पे जीरो है, जीरो मिले तो इग्नोर करना है, हमें वन से शुरू करना है। फिर से आगे चलते हैं, जीरो मिला, फिर से आगे चलेंगे, जीरो मिला, फिर से आगे चलेंगे, हमें वन मिला। पहली बार कौन सी सेल पे वन मिला है, आपको zeroth row and fourth column पे वन मिला है, यानी कि मैं कह सकता हूँ जो मेरा ग्रुप टू है उसकी टॉप लेफ्ट क्या होने वाली है, उसकी टॉप लेफ्ट होने वाली zeroth row and fourth column. अब इसका बॉटम राइट फाइंड करते हैं, तो यहाँ पे आपका आर आ जाएगा, यहाँ पे आपका सी आ जाएगा। Let's mark it as visited. Now C को आगे बढ़ाते हैं, सी को एक और आगे बढ़ाए, इस बार आउट ऑफ बाउंड हो गए। यहाँ पे कब रुके थे, जब जीरो मिला, इधर कब रुक रहे हैं, जब आउट ऑफ बाउंड हो जाए। यानी हमें दो कंडीशन हैंडल करनी पड़ेगी, चाहे सी हमारा आउट ऑफ बाउंड हो रहा हो, चाहे हमें जीरो मिल रहा हो, उन दोनों केस में वी नीड टू स्टॉप। तो सी हमारा ऑब्वियसली फोर्थ इंडेक्स थी, तो पांचवी इंडेक्स पे आके रुका हुआ है। Here is C. Now let's try to check इसकी ब्रेथ कितनी हो सकती है। तो रो को एक आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो भी वैल्यू है, कौन सी वैल्यू मैं चेक करूंगा, आर एंड जे। आप ध्यान रखना, आप जे से सी को एक्सटेंड कर रहे हो, फिर सी को वापस यहाँ पे लाओगे, फिर से एक्सटेंड करोगे, तो आर एंड जे पे हम चेक करेंगे हमेशा, ठीक है। सो यहाँ पे आर एंड जे पे वैल्यू है जीरो, यानी कि ये भी यहीं रुक जाएगा, ये और नीचे ब्रेथ में भी एक्सटेंड नहीं हो सकता। तो अगेन अब आर हमारा कहाँ खड़ा है, वन पे, सी हमारा कहाँ खड़ा है, फाइव पे, यानी कि इस वाली सेल पे, तो हमारा आंसर इधर होने वाला है, ठीक है, यानी C minus one and R minus one. तो वन माइनस वन हो जाएगा आपका zero and C minus one यानी फाइव माइनस वन हो जाएगा आपका फोर। तो zero comma four, zero comma four. अब इस वाली पे जब आएंगे ना तब तुम्हें अच्छे समझ में आएगा, फिर से देखते हैं। सो नाउ अब आई को एक नीचे लेके आते हैं क्योंकि ये वाली रो कंप्लीट हो चुकी है, ठीक है। आ, क्या ये वैल्यू वन है? नहीं, ये वैल्यू जीरो है। तो अब जे को एक आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। फिर से क्या ये वैल्यू वन है? हाँ ये वन है। तो we will start our calculation again. तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले इसे मार्क करो, यहाँ पे लेके आ जाओ कॉलम को, यहाँ पे लेके आ जाओ रो को, और क्योंकि ये एंट्री पॉइंट है तो मेरा जी थ्री का टॉप लेफ्ट क्या हो जाएगा, First row and first column, ठीक है। तो वन कॉमा वन को यहाँ पे स्टोर कर दो। नाउ सी को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है, नेक्स्ट वैल्यू पे चेक करते हैं। यहाँ पे वैल्यू है वन, तो अगेन हम क्या करेंगे, इसे मॉडिफाई करेंगे यानी विजिटेड मार्क करेंगे। फिर से सी को आगे बढ़ाते हैं, विजिटेड मार्क, फिर से सी को आगे बढ़ाते हैं। इस बार आपको जीरो मिल गया, यानी सी और आगे नहीं बढ़ सकता, सी यहीं पे रुका हुआ है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट रो की बात करते हैं, हमें जितनी लेंथ मिलनी थी वो सी ने निकाल दी। अब ब्रेथ कौन निकालेगा, आर। तो आर अब एक नीचे आ चुका है। अब आप देखो आपको पहली वैल्यू कौन सी देखनी चाहिए थी, आपने स्टार्टिंग यहाँ से की है तो डेफिनेटली ये देखोगे ना, तो ये कहाँ पे खड़ा है इस समय, आर आपका बिल्कुल एग्जैक्टली सेकेंड रो पे पॉइंट कर रहा है एंड जे आपका स्टार्टिंग कॉलम मार्क करके खड़ा हुआ है। तो this is very important how you will start. तो हम जो चेक करेंगे वो यही चेक करेंगे कि अगर आर एंड जे, ठीक है, grid of R and J या land of R and J, अगर ये वन है then only we will continue. तो हाँ भाई ये वन है, इसका मतलब अपने सी को अपडेट करके वापस से यहाँ पे ले आओ। Now let's mark it as visited, C को एक आगे बढ़ाते हैं, फिर से वन है, मार्क एज विजिटेड, सी को आगे बढ़ाओ, फिर से वन है, मार्क एज विजिटेड, सी को आगे बढ़ाओ। नाउ यू कैन सी कि सी आपका फिर से खत्म। तो अब वापस से रो को बढ़ाते हैं। जैसे आप रो को नीचे लेके आओगे, R and J, R and J, J आपका भी यहीं पे खड़ा है, तो यहाँ पे वैल्यू आ गई जीरो, यानी कि हम इसे और एक्सटेंड नहीं कर सकते। तो मेरी ब्रेथ इतनी है, लेंथ इतनी है, ठीक है। बट आप देखो सी एंड आर कहाँ पे खड़े हैं, सी खड़ा हुआ है चौथी इंडेक्स पे, आर खड़ा हुआ है तीसरे इंडेक्स, यानी कि थ्री कॉमा फोर। बट हमारा आंसर कहाँ पे है, ऑब्वियसली हम जीरो पे रुक रहे हैं, तो एक पीछे चलो, R minus one and C minus one, ठीक है। तो आर की करंट वैल्यू है three, three minus one is two, and C की करंट वैल्यू है फोर, फोर माइनस वन आपका थ्री, करेक्ट। तो one comma one, two comma three, two comma three आपका यहाँ पे, वन कॉमा वन आपका यहाँ पे, ठीक है। तो ये वाला लैंड भी हमने मार्क कर दिया। आगे चलते हैं, चलो तो हमने इस वाली सेल तक देखा था। नाउ जे को एक आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या है, विजिटेड, फिर से आगे बढ़ाओ, विजिटेड, फिर से आगे बढ़ाओ, जीरो, फिर से आगे बढ़ाओ, टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स खत्म। तो आई को चेंज करते हैं, नेक्स्ट रो पे आ जाते हैं, फिर से जे को स्टार्ट करेंगे जीरो से, ठीक है। नाउ यहाँ पे वैल्यू क्या है, जीरो, कोई बात नहीं, जे को आगे बढ़ाओ, इधर वैल्यू क्या है, विजिटेड, कोई बात नहीं, फिर से आगे बढ़ाओ, विजिटेड, फिर से आगे, विजिटेड, फिर से आगे, जीरो, फिर से आगे, खत्म। तो रो चेंज। अब सिमिलरली यहाँ पे सारे जीरो हैं, तो आप सारों को स्किप करोगे, फिर से फिर से रो चेंज होगी, ठीक है। यहाँ से देखते हैं, सो ये वैल्यू क्या है, जीरो, तो इसे स्किप करो, जे को एक आगे बढ़ाते हैं, ये वैल्यू क्या है, फिर से जीरो, जे को आगे बढ़ाते हैं, ये वैल्यू क्या है, वन। तो यू कैन से कि आई कॉमा जे पे मुझे फिर से एक वन मिला, कौन से इंडेक्स पे, फोर्थ रो सेकेंड कॉलम, तो ये क्या हो जाएगा, स्टार्टिंग, स्टार्टिंग ऑफ ग्रुप फोर। तो I can say fourth row second column से ग्रुप फोर स्टार्ट हो रहा है। तो अगेन अब आप यहाँ पे अपना सी लेके आ जाओ, यहाँ पे आर लेके आ जाओ, ये एक्सटेंड चेक करेंगे। Now let's mark it as visited, C को आगे बढ़ाते हैं, mark this as visited, C को आगे बढ़ाते हैं, mark this as visited, C को आगे बढ़ाते हैं, सी आगे आउट ऑफ बाउंड। तो सी कहाँ पे खड़ा है, फिफ्थ इंडेक्स पे, that is out of bound. तो अब रो को चेंज करते हैं, ठीक है। तो आर आ जाएगा नीचे, अब आर भी क्या हो गया, out of bound, fifth row fifth column. तो मैं कह सकता हूँ जितना भी एक्सटेंड हो सकता था हो गया भैया। तो अब R minus one and C minus one पे आपका एक्चुअल बॉटम राइट खड़ा है, ठीक है। तो that means five minus one is four and five minus one is four, ठीक है, डन। वापस से कंटिन्यू करते हैं, यहाँ तक हमने देखा था। अब जे को यहाँ पे लेके आते हैं, विजिटेड, जे को यहाँ लाएंगे, विजिटेड, जे को यहाँ लाएंगे, आउट ऑफ बाउंड, आई को एक आगे बढ़ाओगे, out of bound. We can say our loop is over and this is our final answer, ठीक है। आप इसे बड़े वाले एरे में इंसर्ट करके रिटर्न कर देना। So this will become two D array. Now what will be the time complexity of this approach? Obviously हम total number of rows and total number of columns तो आइटरेट कर ही रहे हैं, प्लस हम क्या कर रहे हैं वापस से उसे एटलीस्ट एक बार और ट्रैवर्स कर रहे हैं मार्क करने के बाद। तो I can say N into M फिर से कर रहे हैं। And what is the space complexity? तो मैं इसी मैट्रिक्स में इन प्लेस काम कर रहा हूँ, तो I can say मैं कोई भी एक्स्ट्रा स्पेस नहीं ले रहा। बट एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि, uh, when you should use a visited matrix extra, ठीक है। तो let's say ये हमारा ओरिजिनल मैट्रिक्स था और ये हमारा विजिटेड है। मतलब मैंने यहाँ पे जब मैं मार्क कर रहा था तो मैंने यहाँ पे टू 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 कर दिया, टू मीन्स विजिटेड। अब इसकी जगह पे मैं इसे ज़ीरो एंड वन ही रहने देता और एक नई मैट्रिक्स बनाता बूलियन, जो अगर मुझे यहाँ मार्क करना है तो मैं यहाँ ट्रू कर देता, यहाँ मार्क करना है तो यहाँ ट्रू कर देता, यहाँ not visited रखना है तो फॉल्स कर देता। मतलब ऐसा कुछ लॉजिक यूज़ करता using a extra matrix for marking and unmarking. तो ये आपको पता है कब यूज़ करना चाहिए, जब आप इंटरव्यू में बैठे हो, ठीक है, because this is a good coding practice. आप इनपुट को टैम्पर नहीं कर रहे हो। बट अगर आप ऑनलाइन असेसमेंट में बैठे हो तो एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ लेना कि तुम्हारे साथ कई लोग कोड लिख रहे हैं, तो क्या करना होगा आपको, best time and best space का कोड लिखना पड़ेगा। तो इसके लिए हम इन प्लेस लॉजिक यूज़ करते हैं। मतलब मैं तो ये ट्रिक यूज़ करता था, इंटरव्यू में बैठे हैं तो अच्छी कोडिंग प्रैक्टिस फॉलो कर रहे हैं, अलग से विजिटेड एरे बना रहे हैं, सेम इनपुट को टैम्पर नहीं कर रहे। बट जब ऑनलाइन असेसमेंट में बैठे हैं तो जितने अच्छी टाइम एंड जितना अच्छा स्पेस का कोड लिख सकते हो वो लिख के दो, ठीक है। तो I hope तुम्हें ये सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए होंगे। तो इसीलिए जब मैं ऑनलाइन असेसमेंट, मतलब यहाँ पे तो हम लोग leetcode डेली चैलेंज करते हैं, तो मैं ज़्यादातर कोशिश यही करता हूँ कि इनपुट को टैम्पर कर देता हूँ। बट जब भी आप इंटरव्यू में बैठे हो तो ये सब मत करना, ठीक है। Use a extra matrix, great. चलो अब इसे कोड करते हैं। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, एक, अ, रिजल्ट बनाना है। तो यहाँ पे यार एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है कि रिजल्ट इन्होंने टू डी एरे मांगा है, बट मुझे इनिशियली पता नहीं है ना कि मेरे कितने कोऑर्डिनेट्स होंगे, और टू डी एरे में तो साइज़ देनी पड़ती है। तो हम क्या करेंगे, हम एक एरे लिस्ट क्रिएट कर लेते हैं, array list of integer array, क्योंकि मुझे पता है यार अंदर वाले का जो साइज़ है वो तो फोर होने वाला है, चार कोऑर्डिनेट्स हम स्टोर करेंगे पर ग्रुप, पर कितने ग्रुप हैं ये मुझे नहीं पता, तो मैं डायनेमिक लिस्ट का यूज़ करना हूँ, ठीक है, is equal to new array list. Now let's start our algorithm. तो I can say int i is equal to zero, लेंथ एंड ब्रेथ निकाल लेते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ रोज कितने होंगे, n is equal to land dot length, ठीक है, int m is equal to land of zero dot length, ठीक है। Now I is equal to 0, I is less than n and then I plus plus. Similarly, we can say for int j is equal to 0, j is less than m and then j plus plus. Okay, great. Now if a particular cell is 1, यानी कि if land of land of I j, if this value equals equals 1, ठीक है, तब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको अपना ट्रैवर्सल स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले तो ओरिजिनल कोऑर्डिनेट स्टोर करने के लिए एक एरे बना लेते हैं, int array is equal to new int, चार साइज का ये हमेशा रहेगा, और array of zero starting coordinates आपकी क्या हो जाएंगी, जो जिस भी रो से आप स्टार्ट कर रहे हो एंड जिस भी कॉलम से आप स्टार्ट कर रहे हो। तो ये हमने I N J को यहाँ पे स्टोर कर लिया, ठीक है। Now mark this group as visited, तो हम क्या करेंगे, for int I can say r is equal to I, then r is less than total number of rows, and सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जिस भी आप चीज़ को चेक कर रहे हो वन होना चाहिए, land of rth row and jth column, ठीक है, this should be one, ठीक है, and then finally r plus plus r plus plus. Okay, now for int c is equal to j, c should be less than total number of columns and land of current row and cth column should be equal to 1, ठीक है, अगर ये है तो c plus plus. Now we need to mark, तो land of r and c को हम मार्क कर देंगे as visited, ठीक है, ये आपने visited mark कर दिया। Now after this answer कहाँ पे होगा, r minus one and c minus one, uh, but, uh, नहीं, मुझे इनको एक्चुअली बाहर यूज़ करना है ना फॉर लूप के, तो मतलब मेरा आंसर तो r minus one and c minus one पे है, but I need to make this above, otherwise मैं इसे स्टोर कैसे करूँगा। R is equal to I and then int C is equal to J, ठीक है, मैं यहाँ से इंट हटा देता हूँ। बेसिकली मैंने इनका स्कोप फॉर लूप के ऊपर कर दिया, जिससे कि after this for loop also मैं इन दो वैल्यूज़ को एक्सेस कर पाऊँ, ठीक है, R minus one and C minus one. तो ये हमने स्टोर करा था टॉप लेफ्ट को, अब इसे कॉपी करके स्टोर कर लेते हैं बॉटम राइट को, ठीक है। तो I can say second index में मैं स्टोर करूँगा आर माइनस वन को एंड थर्ड इंडेक्स में मैं स्टोर करूँगा सी माइनस वन को, ठीक है। अब इस एरे को अपनी लिस्ट में ऐड कर लेते हैं, list dot add this particular array, ठीक है।
सो आई थिंक हमारा टास्क अब कंप्लीट हो चुका है एक्चुअली। ये फॉर लूप्स अपना काम कर ही देंगे। नाउ आफ्टर दिस मुझे अपनी लिस्ट को कन्वर्ट करना पड़ेगा टू डी एरे में, तो I can use return return list dot to array. Okay, यहाँ पे मुझे क्या पास करना पड़ेगा, किसमें कन्वर्ट करना है, इंटीजर इंटीजर, और इधर वी कैन से क्या चाहिए मुझे, न्यू, ठीक है। सो ये ट्रिक होती है how you can convert your list of arrays into arrays of arrays, मतलब टू डी एरेज, ठीक है। आप चाहो तो यार आप कॉपी भी कर सकते हो, ठीक है, एक फॉर लूप लगा करके, बिकॉज नाउ यू नो कि भाई लिस्ट की जो साइज है वही टोटल groups होने वाले हैं, और हर ग्रुप के अंदर मतलब यू नो दिस राइट, हमारा जो टू डी एरे बनेगा नया वाला, उसकी फर्स्ट डायमेंशन होगी रोज list dot size and second dimension होगी फोर, ठीक है। तो आप ये काम करके एंड देन कॉपी पेस्ट भी कर सकते हो, दैट्स अप टू यू। चलो इसे रन कराते हैं। So hopefully this will work and it did. Now let's try to submit it and hundred percent faster, ठीक है। तो बस यार यही था आज की वीडियो में, मैं मिलता हूँ तुमसे कल, तब तक के लिए bye bye and take care.